गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट 15 सितंबर 2022 के इस Current Affairs की वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने आपको बताया था कल के डेट में कि आपके air force, navy, coast guard और जितने भी डिफेंस एग्ज़ाम आप देने चाहेंगे, उस एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए Current Affairs की सीरीज आज से यानी 15 सितंबर से शुरू की जा रही है। और हमने आपको बताया था कि मंडे टू फ्राइडे ये चलेगा, बाकी के दो दिन स्पेशल टॉपिक्स पे हम लोग डिस्कस करेंगे, या कि फिर जो हमने आपको Current Affairs दिया है बाकी के जो पाँच दिन हैं उन Current Affairs का टेस्ट लिया जाएगा नेक्स्ट टू डेज़ में। ठीक है, बात समझ में आई होगी। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं आज के इस वीडियो का, जो कि आपके सामने है। देखिए, जिस क्वेश्चन में समझाने लायक रहेगा उस क्वेश्चन में समझाएँगे, उसके बाद आगे हम बढ़ेंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन भारत के किस राज्य में किया जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है डियर स्टूडेंट, गुजरात। अब देखिए, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन 29 सितंबर से 12 अक्टूबर 2022 के बीच गुजरात के छह शहर यानी कि गांधीनगर, अहमदाबाद, सूरत, वडोदरा, भावनगर और राजकोट में किया जाएगा। कौन सा देश यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ते हुए विश्व की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि भारत। जी हाँ, भारत दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। इसके साथ ही यूनाइटेड किंगडम छठे स्थान पर खिसक कर पहुँच गया है। निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय मंत्री मंगोलिया और जापान की पाँच दिवसीय यात्रा पर हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि राजनाथ सिंह। आपको लगेगा कि सर ये क्वेश्चन क्यों आप बता रहे हैं, इसमें क्या खास बात है? तो डियर स्टूडेंट, इसमें खास बात यह है कि यह किसी भारतीय रक्षा मंत्री की मंगोलिया की पहली यात्रा होगी, इसलिए ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि भारतीय मूल के लक्ष्मण नरसिम्हन को किस अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अमेजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि किस भारतीय कंपनी ने गुजरात में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाने की घोषणा की है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रिलायंस इंडस्ट्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नारियल विकास बोर्ड के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं कि किस राज्य या कि फिर केंद्र शासित प्रदेश ने सभी आपराधिक मामलों में फॉरेंसिक जांच अनिवार्य कर दिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी यानी कि दिल्ली। अब देखिए, दिल्ली पुलिस ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के निर्देश के बाद छः वर्ष से अधिक की सज़ा वाले सभी आपराधिक मामलों में फॉरेंसिक जांच को अनिवार्य कर दिया है। तो डियर स्टूडेंट, आज के दिन के इतने सारे Current Affairs जो कि आपके एग्ज़ाम की पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। वैसे तो डेली कुछ ना कुछ घटनाएँ हो, होती रहती हैं, लेकिन उन घटनाओं में से एग्ज़ाम के हिसाब से कौन-कौन सी घटनाएँ इम्पॉर्टेंट हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब सर बात करेंगे कि सर आप इसकी पीडीएफ कहाँ से देंगे, तो देखिए ये आप सर्च कर लेंगे टेलीग्राम पर जा कर के the Sudheer Pandey, स्पेलिंग आपको पता ही होगी, T H E S U D H double E R P A N D Y, the Sudheer Pandey search करके वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।